यह है हमारा Pascal's law का दूसरा वीडियो जिसमें हम एप्लीकेशंस ऑफ Pascal's law देखेंगे। देखो एप्लीकेशंस ऑफ Pascal's law में आपके लिए सीबीएसई बोर्ड के हिसाब से सिर्फ दो हैं, जो कि है सबसे पहला मैं यहाँ पे मार्क कर देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहला अपने पास hydraulic lift एंड दूसरा है हाइड्रोलिक ब्रेक। hydraulic lift में आपके पास फॉर्मुलेज है, न्यूमेरिकल्स है। हाइड्रोलिक ब्रेक जो है वो सिर्फ थ्योरेटिकल पार्ट है, उसमें बस समझ में आना चाहिए बच्चों को कि हो क्या रहा है, एग्जाम में पूछा भी नहीं जाता। मोस्ट प्रोबेबली जो क्वेश्चन आएगा वो hydraulic lift पे आएगा और अच्छे खासे क्वेश्चन बनते हैं। जो hydraulic lift के क्वेश्चन हैं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ के फॉर्म में अवेलेबल कर दूंगा, प्रैक्टिस जरूर कर लेना उसे। चलो अब जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अपने पास जो पहला टॉपिक है hydraulic lift, जो hydraulic lift है, तो ये मैंने एक पहले से एक डायग्राम गूगल से डाउनलोड करके रखा हुआ है जिसको मैं आपको जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो पहले इस एक्स्ट्रा पार्ट को मिटाया। अब मान लो कि अपने पास एक ऐसा करके डायग्राम था जिसमें एक साइड स्मॉलर पिस्टन था, यानी कि नैरोअर पिस्टन था, पिस्टन था जो हमारे पास सिरिंज वाला पिस्टन होता है ना, वही वाला। तो एक साइड पतला वाला पिस्टन था और एक साइड थोड़ा वाइडर वाला पिस्टन था, राइट, ऐसा करके। अब मैं इस एक्स्ट्रा पार्ट को मिटाया। अब मान लीजिए कि जो स्मॉलर पिस्टन है, जो इसका ये वाला जो नीला वाला पोर्शन है, ये वाला, इसका जो एरिया है ऊपर वाले पार्ट का, उसको हमने ए वन बोल रखा है। और जो यहाँ वाला पार्ट है, यह वाला ब्राउडर वाला जो वाइडर वाला एरिया है, उसको हमने ए टू बोल रखा है, जिसपे एक कार रखी हुई है और जिस जिसको आपको लिफ्ट करना है ऊपर की ओर। तो हम करेंगे क्या, इधर से मान लेते हैं कि ऐसे करके इस पर परपेंडिकुलर फोर्स F1 लगाया, ठीक। तो जैसे ही मैं A1 वाले एरिया पे फोर्स लगाऊंगा F1, तो उसमें प्रेशर क्रिएट होगा और प्रेशर को हमने क्या कह दिया, P1। और मैं आपसे कहूँ कि P1 का बेसिक फॉर्मूला लिख दो, तो P1 का फॉर्मूला क्या लिखोगे आप, P1 is equal to F1 upon में A1। This is the pressure created at the smaller piston, right. अब होगा क्या कि देखो पास्कल साहब ने क्या कहा था कि अगर आप इनक्लोज लिक्विड पे प्रेशर अप्लाई करते हो तो वो इक्वली फैल जाएगा हर एक डायरेक्शन में, राइट। अब जैसे ही हम यहाँ से प्रेशर अप्लाई करेंगे फोर्स के तौर पे, तो ये जो प्रेशर है वो लिक्विड के इक्वली फैलता चला जाएगा, नीचे की ओर चलता चला जाएगा, चलता चला जाएगा। और ये जो यहाँ का फ्लूइड है वो क्या करेगा, ऊपर की ओर प्रेशर लगाएगा, है ना, ऊपर की ओर फोर्स लगाएगा, अपलिफ्ट करेगा। अब जो यहाँ पे फोर्स लगा उसको हम कह देंगे F2। F2 is the force जो कि लिक्विड ने लगाया है बड़े वाले पिस्टन पे, राइट। तो यहाँ पे भी प्रेशर क्रिएट हो जाएगा और जो यहाँ का प्रेशर होगा उसको हमने P2 कह दिया। और अगर मैं आपसे कहूँ कि P2 का बेसिक फॉर्मूला लिख दो, तो आप क्या लिखोगे, P2 is equal to भैया दूसरा वाला फोर्स अपॉन में दूसरा वाला एरिया जो कि बड़ा वाला पिस्टन का एरिया था, है ना, A2 हो जाएगा। And according to Pascal's law हमने क्या कहा था कि जितना प्रेशर हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे उतना ही प्रेशर यहाँ पे भी लगेगा, राइट। तो ये जो प्रेशर है P1 और P2 बराबर होगा, क्योंकि Pascal's law ने यही तो कहा था कि इक्वल प्रेशर फैलता है, यानी कि हम जो अगर प्रेशर P1 लगाया है वही तो फैल के यहाँ पे भी आएगा। अगर हमने प्रेशर P1 लगाया है तो वही प्रेशर लिक्विड के द्वारा फैल फैल के मतलब ट्रांसमिट होके ऊपर तक आएगा, है ना। तो यहाँ पे हम बोलेंगे जो इक्वेशन वन है और इक्वेशन टू है, ये जो प्रेशर P1 है और P2 है बराबर होगा। तो यहाँ पे लिख देते हैं हम according to Pascal's law, according to Pascal's law, सीधे सीधे लिखना है, according to Pascal's law. Pascal साहब ने कहा था कि इक्वली ट्रांसमीटर होगा, यानी कि जो यहाँ वाला प्रेशर था वो बराबर होगा यहाँ वाले प्रेशर के, यानी कि P1 जो है वो is equal to P2 है, ऐसे करके। अब P1 की जगह हम क्या लिख सकते हो आप इक्वेशन वन से, F1 by A one, right. तो P1 को हटाया और F1 by A one लिख दिया, और P2 को हटाया क्या लिख सकते हो, F2 by A two. तो यहाँ पे F2 by A two लिख दिया ऐसे करके, है ना। अब इसी के नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल कर देता हूँ।
अब देखो यहाँ पे जो F1 है वो फोर्स ऑन स्मॉलर पिस्टन है। मोस्ट प्रोबेबली क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि एक कार रख दिया जिसका मास 500 केजी है, तो बताओ उस पर कितना फोर्स लगाऊंगा स्मॉलर पिस्टन ताकि कार अपलिफ्ट हो जाएगी। तो आपको मोस्ट प्रोबेबली ये आप डायरेक्टली ये वाला फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकते हो, सीधे सीधे याद रखना F1 मतलब है force on smaller piston, A1 मतलब है एरिया ऑफ स्मॉलर पिस्टन, दूसरा F2 मतलब है force on larger piston and A2 मतलब है एरिया ऑन स्मॉलर पिस्टन। तो ये आप डायरेक्टली फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप यहाँ से F1 निकाल भी सकते हो। F1 निकालूंगा तो यहाँ पे जो A1 multi divide में है उधर जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो जो F1 यानी कि फोर्स ऑन स्मॉलर पिस्टन का फॉर्मूला होगा वो डायरेक्टली लिखा जा सकता है F2 by A two into में A1, ऐसे करके हम लिख सकते हैं। तो मैं मोस्ट प्रोबेबली प्रेफर करूंगा आपको कि आप ऊपर वाला फॉर्मूला ही इस्तेमाल करें मेनली बार बार, जो F1 by A one है जिसको मैं अभी ठीक कर रहा हूँ ये वाला। जब भी आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप कोशिश करा करो कि आप ये वाला फॉर्मूला ही अप्लाई करो, F one by A one equal to F two by A two. अब देखो क्वेश्चन करते समय फंसोगे कहाँ पे, एक और जगह एरिया में। तो अब बच्चों को पता ही नहीं था कि एरिया कैसे निकालेंगे। तो सिंपल सी बात है, जो पिस्टन्स होते हैं वो सर्कुलर पिस्टन्स होते हैं, सर्कुलर फॉर्म में होते हैं ना। ये वाला जो पिस्टन मैं जिसको येलो कर देता हूँ, ये वाला पिस्टन जो है या फिर यहाँ वाला जो पिस्टन है वो सर्कुलर फॉर्म में होते हैं। तो जो आप एरिया का फॉर्म लगाओगे वो सर्कल का एरिया लगेगा। तो जो मैं इसी फॉर्मूले को थोड़ा सा यहाँ पे लाके एक्सप्लेन कर देता हूँ। इस यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे अपने पास फॉर्मूला क्या था, F one by A one. तो यहाँ का अगर मैं स्मॉलर पिस्टन का एक बार क्वेश्चन में रेडियस दे देता है कि स्मॉलर पिस्टन का रेडियस पांच सेंटीमीटर है और बड़े वाले पिस्टन का रेडियस पंद्रह सेंटीमीटर है, तो रेडियस दे देगा तो क्या करोगे आप, सर्कल का एरिया का फॉर्मूला लगा देंगे। तो ए वन की जगह में लिखूंगा मैं पाई आर वन का स्क्वायर। एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, एरिया अगर सर्कल की बात करते हैं तो सर्कल का एरिया का फॉर्मूला था अपने पास पाई आर स्क्वायर है ना। तो यहाँ पे पहला पहला सरफेस है इसलिए हम आर वन का स्क्वायर लिख देंगे। और जो दूसरा होगा अपने पास एफ टू अपॉन में पाई आर टू का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब देखो पाई से पाई सिंपली कट जाएगा, तो आप एक और फॉर्मूला लिख सकते हो जब रेडियस दे रखा हो, तो एफ वन अपॉन में आर वन का square is equal to F two upon में are to का स्क्वायर। अब इन चार चीजों में से आपको कोई दो तीन चीज गिवन होगी और एक चीज पूछी जाएगी, है ना। तो मैं इसको एक्स्ट्रा वाला पार्ट को मिटा देता हूँ और एक टाइप का क्वेश्चन और जो फंसाते हैं कई बार वो बता देता हूँ मैं आपको, ठीक। देखो अब कई बार क्या कहते हैं कि जो कार का मास है वो दे देते हैं, मास ऑफ कार दे देते हैं, जैसे कि मास ऑफ कार कितना है 500 केजी दे दिया ऐसे करके बोलेंगे बताओ स्मॉलर पिस्टन पे। तो अब जो F2 लोगे, F2 मतलब क्या था, फोर्स ऑन लार्जर पिस्टन जो नीचे से लगेगा, है ना। तो ये जो F2 है नीचे वाला फोर्स वो मिनिमम कितना होना चाहिए, कार के वेट के बराबर का। कार नीचे की ओर धक्का लगा रहा होगा कितने से, mg से, और जो फ्लूइड है ऊपर की ओर धक्का लगा रहा है कितने से, F2 से। तो ये कार कब अपलिफ्ट हो पाएगा, जब मिनिमम ये दोनों फोर्स बराबर हो, राइट। तो हम बोलेंगे इसी में हम एक और फॉर्मूला बता देते हैं आपको, जो फाइनल फॉर्मूला, ये न्यूमेरिकल करने के लिए मैक्सिमम जो आपको न्यूमेरिकल में फंसा सकते हैं। अगर आपने ये तीन फॉर्मूले देख लिए तो आप सारे न्यूमेरिकल इजीली सॉल्व कर सकते हैं। अब सुनो, जो अपना पास तीसरा फॉर्मूला था वो हम ये लिख सकते हैं कि यहाँ पे F1 का F1 force on smaller piston upon में R1 का square is equal to F two की जगह में आप क्या लिख सकते हो, एम जी। एम जी मतलब है वेट ऑफ कार अपॉन में are to का स्क्वायर। एम मतलब क्या है, मास ऑफ कार ले लोगे यहाँ पे। तो ये अपने पास तीसरा फॉर्मूला कई बार देखने को मिलता है। तो ये तीन मेन फॉर्मूले थे जिसमें आपको कुछ भी गिवन होगा तो उसके हिसाब से हम काम कर लेंगे। जैसा कि हमारे पास पहला था सबसे basic formula, that was F one by A one is equal to F two by A two, है ना। दूसरा था अपने पास रेडियस के टर्म में जो है एफ वन अपॉन में आर वन का square is equal to F two upon में are to का स्क्वायर। एंड तीसरा, अगर हमें कार का वेट देते तो जो एफ टू है उसको हटा के हम एम जी लिख लेते हैं ना, ऐसे करके फोर्स को हटा के एम जी लिख देंगे। अब इसी टाइप के क्वेश्चन में एनसीईआरटी ने एक और क्वेश्चन दे रखा है जो कि मैं आपको ऊपर जाके चल के एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो ये पहले एक्स्ट्रा पार्ट मिटा देते हैं, ये हमारे पास एक्स्ट्रा पार्ट था, ये मिटाया, ये मिटाया, ये गंदा वाला पार्ट मिटा देते हैं ताकि आपको समझ में आए। अब देखो एनसीईआरटी नहीं, इसी में Pascal's law में ही दूसरा क्या पूछ रखा है कि मान लीजिए कि स्मॉलर पिस्टन जो है वो नीचे की ओर छह सेंटीमीटर आया, छह सेंटीमीटर नीचे आ गया। अगर आप ऊपर से फोर्स लगा रहे हो तो छह सेंटीमीटर नीचे आ गया। तो इन्होंने क्या किया कि यहाँ का लेंथ दे दिया कितना नीचे आया है ना, ऐसे करके। तो आपसे सवाल पूछा जाएगा बताओ कि जो स्मॉल जो बार आपसे सवाल पूछा जाएगा कि बताओ जो लार्जर पिस्टन है वो कितना ऊपर जाएगा, उसका लेंथ बताओ कितना ऊपर जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन में जब आपको बोल दिया जाए कि स्मॉलर पिस्टन इतना नीचे गया है तो बताओ लार्जर पिस्टन कितना ऊपर जाएगा। सिंपल सी बात है, जब इस टाइप का क्वेश्चन आए तो सिंपल सिंपल वॉल्यूम कंजर्वेशन लगा दिया करो। क्योंकि सिंपल सी बात है, देखो जितना पानी का वॉल्यूम यहाँ से दब के नीचे जाएगा उतना ही पानी का वॉल्यूम तो ऊपर उठेगा ना, जितना पानी यहाँ दबेगा उतना ही पानी यहाँ उठेगा, यानी कि दोनों जगह का वॉल्यूम सेम रहेगा। तो हम यहाँ पे इसके नीचे लिख देते हैं वॉल्यूम सेम करेंगे। अब वॉल्यूम के बच्चों को वॉल्यूम का फॉर्मूला नहीं पता होता है। देखो अब देखो वॉल्यूम का फॉर्मूला निकालने के लिए बेसिक है, पहले मैं एक्स्ट्रा पार्ट को मिलाता मिटाता हूँ यहाँ से। वॉल्यूम की जब भी बात करो तो अपने माइंड में एक बेसिक सा डायग्राम लाया करो कि यहाँ का एरिया इनटू में यहाँ की हाइट कर दोगे तो वॉल्यूम निकल जाएगा। हाइट कितना ले लेता हूँ मैं, एच वन, एरिया कितना था अपने पास ए वन, तो एरिया इनटू में हाइट वॉल्यूम देता है, याद रखना, बच्चों को ये भी नहीं पता होता है। और यहाँ का भी एरिया कितना है अपने पास ए टू, और जो हाइट ये उठेगा उसको हम एच टू कह देते हैं। H two is the height जो कि ये ऊपर की ओर उठेगा। तो एरिया इंटू में हाइट यहाँ का वॉल्यूम हो जाएगा। एरिया ए टू था और हाइट एच टू था। अब इसी के नीचे हम वॉल्यूम कंजर्वेशन लिखेंगे। अगर आपसे सवाल पूछा गया कि मैं यहाँ पे ऐसा करके फिर से डायग्राम बना देता हूँ जल्दी से, छोटा सा, ऐसा करके ऐसा करके ऐसा करके था अपने पास। अब यहाँ पे एरिया था हमने पास ए वन और यहाँ का कैपिटल ए वन ले लेते हैं और यहाँ का एरिया कैपिटल ए टू था। मैं कहता हूँ ये एच वन हाइट नीचे आया तो ये बताओ कितना ऊपर, यहाँ का पिस्टन कितना ऊपर जाएगा, तो एच टू हाइट पूछना है ना। तो इसमें हम क्या करते हैं, वॉल्यूम कंजर्वेशन लगा देते हैं। हम यहाँ लिख देते हैं कि हम लगाएंगे वॉल्यूम का कंजर्वेशन, क्योंकि वॉल्यूम तो कंजर्व रहेगा, सिंपल सी बात है, कंजर्व मतलब कॉन्स्टेंट रहेगा, कंजर्व रहेगा। अब वॉल्यूम कंजर्व रहेगा इसका मतलब क्या है कि जो इधर वाला वॉल्यूम है, वॉल्यूम कैसे निकालते हैं, एरिया इंटू हाइट करके। तो ए वन इंटू में H one is equal to इधर वाला वॉल्यूम यानी कि ए टू इंटू में एच टू, यहाँ पे एच वन था, ये एच टू है। अब अगर आपको एरिया गिवन है तो डायरेक्टली आप ये वाला फॉर्म लगा सकते हो, और फिर से अगर एरिया गिवन नहीं है, रेडियस गिवन है, तो एरिया खोल दो पाई आर स्क्वायर से, है ना। तो यहाँ पे लिख दूंगा मैं पाई आर वन का स्क्वायर इंटू में H one is equal to pi R two का स्क्वायर इंटू में एच टू। अब पाई से पाई काट दो, सीधे सीधे सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं उसको। तो फॉर्मूला क्या बनेगा, आर वन का स्क्वायर इंटू में एच वन are to का स्क्वायर इंटू में एच टू। अब आपको पहला एच वन हाइट दे रखा होगा कि स्मॉलर एच वन मतलब स्मॉलर पिस्टन कितना है। देखो वन वाला पोर्शन है स्मॉलर पिस्टन के लिए और टू वाला पोर्शन है लार्जर पिस्टन के लिए। तो आर वन मतलब रेडियस ऑफ स्मॉलर पिस्टन और एच वन मतलब कितना स्मॉलर पिस्टन नीचे आया। तो ये चीज ये चीज गिवन होगी आपको, रेडियस ऑफ लार्जर पिस्टन दिया ही जाएगा तो कितना वो रेज होगा एच टू वो निकल जाएगा इस फॉर्मूले से इजीली, है ना। ये मैक्सिमम थे जो कि आपको याद होना चाहिए किसके लिए, न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए। और मोस्ट प्रोबेबली Pascals law पे न्यूमेरिकल इसी पे आता ही है, hydraulic lift पे ही। सारे न्यूमेरिकल जो मैंने आपको नीचे दिए हैं वो उसी पे बेस्ड है। एनसीईआरटी में भी जो एग्जाम्पल प्रिंटेड है वो इसी पे बेस्ड है। तो ये मैक्सिमम फॉर्मूले थे, इनके अलावा कोई और फॉर्मूला आपको कहीं अप्लाई करने को मिलेगा ही नहीं। और जितने भी क्वेश्चन है आप इन्हीं सब फॉर्मूले की मदद से निकाल सकते हो। तो ये था अपने पास पहला एप्लीकेशन hydraulic lift का। अब जो दूसरा था अपने पास ऊपर चल के देख लेते हैं, ये है हाइड्रोलिक ब्रेक। अब देखो हाइड्रोलिक ब्रेक जो है वो सिर्फ कॉन्सेप्चुअल पार्ट है, मतलब थ्योरेटिकल पार्ट है, उसमें कोई फॉर्मुलेज नहीं है और कोई न्यूमेरिकल्स नहीं। तो सीधे सीधे आपको एक डायग्राम समझना है और हाइड्रोलिक ब्रेक काम कैसे करता है ये देखना है। तो अब इसी के नीचे मैंने एक छोटा सा डायग्राम गूगल से डाउनलोड कर रखा है जो कि एनसीईआरटी का ही है, मैं आपको उसी को एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो अब ये है अपने पास हाइड्रोलिक ब्रेक का डायग्राम, जिसमें ये जो ब्रेक सिस्टम है वो पीछे वाले टायर्स के होते हैं। ये बहुत पुराना मॉडल है, पहले जो स्टार्टिंग में कार्स बने थे उनमें ऐसे ही होता है। मैं आपको बताता हूँ कि ये मान लो कि अपने पास, मैं यहाँ पे ड्रॉ करके दिखा देता हूँ ताकि आपको इजीली समझ में आए। ये हमारे पास ब्रेक पेडल है जिसके नीचे हमारे पास ये एक हिंज लगा होता है, उसके अंदर एक पिस्टन और ये एक मास्टर सिलेंडर में जा रहा होता है ऐसा करके। फिर ये पीछे वाले टायर्स में चला जाता है ऐसे करके जो पाइप होता है, और ये एक टायर में चला जाएगा, ये दूसरे टायर में चला जाएगा, और इस पूरे में फ्लूइड भरा होता है, यहाँ से यहाँ तक ये पूरा फ्लूइड भरा होता है ऐसे करके। ये एक टायर में और ये दूसरे टायर में ऐसे करके पीछे वाले टायर में चला जाएगा। अगर मैं इसी का कार बना के दिखाऊँ तो ये कार कुछ ऐसा दिखेगा, कुछ ऐसा गंदा सा दिखेगा। ये ऐसे करके बना दिया, ये ऐसे करके ऊपर दिखा देता हूँ थोड़ा सा मैं आपको ऐसे करके, ये ऊपर की ओर कार ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके, अब ये गंदा सा कार बन गया जो आप अभी मान लो यहाँ पे ऐसा करके ये आप और ये डिराइव कर रहे हो, ठीक। तो ये जो ब्रेक सिस्टम होता है हमारे पास पैडल का पैर वाला, तो वो पीछे वाले टायर्स के लिए होता है, उसी का मैं सिस्टम एक्सप्लेन कर रहा हूँ जो कि hydraulic lift hydraulic ब्रेक कहलाता है और Pascals law पे ही बेस्ड है। तो देखो इसका जो जूम पोर्शन है वो एनसीईआरटी ने दे रखा था ऐसा करके कुछ ऐसा डायग्राम देखने को मिलता है। अभी ये हमारे पास ब्रेक पेडल है जिस पर अगर आप पैर लगा के दबाओगे तो होगा क्या, ये जो पिस्टन है यहाँ वाला, ये जो पिस्टन है वो अंदर की ओर कंप्रेस होगा, है ना। और जैसे ही कंप्रेस होगा तो पूरे फ्लूइड में एक प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, वही प्रेशर पूरे फ्लूइड में इक्वली ट्रांसमिट होता चला जाएगा। अब यहाँ से एक प्रेशर क्रिएट हुआ, प्रेशर फ्लूइड में जाता गया जाता गया जाता गया, अब नीचे जाएगा, इस वाले पोर्शन में जाएगा। यहाँ पे जाने पे क्या होगा, देखो ये बाहर की ओर इधर की ओर पुश कर, पुश करेगा इसको, और ये इधर वाला पिस्टन, जैसे पी वन और पी टू दो पिस्टन दिखा रखे उन्होंने, पी वन वाला पिस्टन लेफ्ट राइट की ओर और पी टू वाला लेफ्ट की ओर, दोनों साइड से पुश करेगा। तो जैसे ही पुश करेगा तो ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला ये वाला ये वाला जो पोर्शन मैं हाईलाइट कर रहा हूँ अभी, जो रिंग टाइप बना हुआ है, वो क्या करेगा, बाहर की ओर खुल जाएगा, है ना। जैसे कि अगर मैं ऐसे दिखाऊं, ये ऐसे करके है तो ये ऐसे करके बाहर की ओर खुल जाएंगे। तो जैसे ही ये बाहर की ओर खुलेंगे, मैं इसको एक्स्ट्रा पोर्शन मिटाता हूँ, जैसे ही ये वाले सिस्टम, जो ये वाला पोर्शन है, ये वाला रिम वाला, ये बाहर की ओर खुलेगा तो ये जो S2 और S1 देख रहे हो आप, ये जो S1 S2 देख रहे हो आप, ये ब्रेक शू होते हैं। जो साइकिल में देखे ना आपने, साइकिल वाले नहीं होते हैं, अलग होते हैं, लेकिन वैसे एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ कि साइकिल में ब्रेक शू होते हैं ना, काले काले जो होते हैं, जो जैसे रिम से टकराते हैं, मतलब पहिए से टकराते हैं, वैसे क्या होगा, वो धीरे धीरे मोशन रिटार्ड करके रोक देगा उसको। वैसे ही ये भी ब्रेक शू होते हैं, जो कि जैसे ही ये बाहर की ओर खुलेगा तो ये किससे टकराएगा, inner rim of the wheel से टकराने लग जाएगा। जो यहाँ पे है inner rim of the wheel, जो S1 है, जैसे ये बाहर की ओर खुला प्रेशर लगने की वजह से, तो इनर रिम ऑफ व्हील से टकराने लग जाएगा और धीरे धीरे पहिए को रोक देगा। अब इसमें तो दिखाने रखा है, एनसीईआरटी का डायग्राम देखोगे उसमें बीच में स्प्रिंग दिखा रखा है उन्होंने। अब ये स्प्रिंग क्या करता है, स्प्रिंग इसको जैसे आप वहां से मान लो ब्रेक पेडल से पैर हटा दिया, गाड़ी रुक गई और ब्रेक पेडल से पैर हटा दिया, तो ये जो प्रेस, प्रेशर है वो तो खत्म हो जाएगा। तो अब इस वाले पोर्शन को, इस वाले जो व्हील वाला पोर्शन है, ये वाला और ये वाला, इसको वापस खींच के लाने का काम कौन करता है, स्प्रिंग करता है। तो ये एक बेसिक सा थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट था जो कि आपको समझ में आना चाहिए था हाइड्रोलिक ब्रेक का, जो कि बेस था Pascal's law पे। तो इस वीडियो में हमने दो एप्लीकेशन कवर कर लिए hydraulic lift का, जिसमें मेजोरिटी क्वेश्चन है, आप नीचे क्वेश्चन मैंने दे रखा है, सॉल्व करके जरूर देख लेना। और अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप मेरे को बता देना कमेंट सेक्शन में, मैं उसके लिए रिगार्डिंग वीडियो बना दूंगा। और दूसरा था अपने पास हाइड्रोलिक ब्रेक। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि है pressure due to liquid column. तब तक के लिए बाय बाय।